इस वीडियो में करेंगे चैप्टर 8 और यहाँ पे हम चैप्टर जो 8 है वो हमारा current electricity है। इसमें करेंगे यहाँ पे exercise eight A B eight B के सारे NUMERICALS करेंगे। जो ये न्यूमेरिकल है वो क्लास 10 फिजिक्स की बुक है और बोर्ड है आपका ICSE और जो बुक्स है उसकी राइटर का नाम है SELINA पब्लिशर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चंस को। तो सबसे पहले इस फॉर्म, इस चैप्टर में यूज होने वाले फॉर्मूले को देखते हैं। पहला फॉर्मूला आपका V is equal to I R। V का मतलब क्या है आपका? पोटेंशियल डिफरेंस, I का मतलब करंट, R का मतलब रेजिस्टेंस। दूसरा फॉर्मूला आपका V is equal to E minus I R। इसमें E का मतलब E M F, B terminal potential, I current और R जो है इंटरनल रेजिस्टेंस। स्मॉल r जो होता है इंटरनल रेजिस्टेंस, कैपिटल R को बोलते हैं external resistance. I is equal to formula है E upon R plus R। और सीरीज में अगर हमें रेजिस्टेंस का कॉम्बिनेशन निकालना है तो हमारे पास फॉर्मूला होता है R equal to R one plus R two plus R three और पैरेलल के लिए फॉर्मूला होता है one upon R equal to one upon R one plus one upon R two one upon R three. देखिए पैरेलल में अगर हमें दो रेसिस्टर के लिए अगर हमें फॉर्मूला निकालना है तो हम ये भी निकाल सकते हैं <clears throat> one upon R equal to one upon R one plus one upon R two से भी निकाल सकते हैं और डायरेक्टली हम इसका फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं दो रेसिस्टर के लिए R one R two upon R one plus R two. ये exercise 8b का फर्स्ट क्वेश्चन है आपका एक्सरसाइज का। The diagram in figure show a cell of E M F is equal to 2 volt. Diagram में जो आपको ई एम एफ दे रखा है वो 2 वोल्ट का दे रखा है एंड इंटरनल रेजिस्टेंस जो है आर इज इक्वल टू वो है आपका 1 ओम। तो देखिए यहाँ पे इंटरनल रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है वो 1 ओम है। Connected to an external resistance R is equal to 4 ohm. इसको एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से कनेक्ट किया गया जिसकी वैल्यू 4 ओम है। The ammeter A measure the current in the circuit and the voltmeter B measure the terminal voltage across the cell. What will be the reading of the ammeter and the voltmeter? आपसे अमीटर वोल्टमीटर की रीडिंग पूछी जा रही है दो केसेस में। फर्स्ट केस में द की इज ओपन और सेकंड केस में द की इज क्लोज। चलिए इस क्वेश्चन को हम करते हैं कैसे सॉल्व देखते हैं। तो यहाँ पे हम फर्स्ट पार्ट कर रहे हैं द की इज ओपन। देखिए सर्किट में की अगर ओपन होती है तो उसका मतलब होता है सर्किट हमारा ऑफ है। इट मीन सर्किट अगर ऑफ है तो ब्रेक है सर्किट, और ऑफ सर्किट में कोई करंट फ्लो नहीं होती है। तो इस केस में जो हमारा अमीटर है उसमें कोई करंट नहीं आएगी। तो इन इस केस में कि अगर की आपकी ओपन है तो ओपन में क्या होगा, सर्किट ओपन होगा और उसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगी, इसलिए अमीटर कोई रीडिंग मेजर नहीं करेगा। तो करंट अमीटर की रीडिंग यहाँ पे कितनी होगी, 0। और इस केस में हम वोल्ट मीटर की रीडिंग निकालते हैं। तो वोल्ट मीटर की रीडिंग निकालने के लिए फॉर्मूला लगाते हैं V is equal to E minus I R, जो कि आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है। <clears throat> यहाँ पे हमने ई लगाया, ई हमारे पास गिवन था यहाँ पे ई एम एफ टू वोल्ट और आई हमारे पास कितना है यहाँ पे जीरो इस केस में। तो जीरो की अगर इंटरनल रेजिस्टेंस से भी मल्टीप्लाई करेंगे तो भी वो जीरो कर देगा। तो इस केस में हमारे पास जो वी है वो टू वोल्ट आ जाएगा। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में फर्स्ट पार्ट क्या हो गया कि जब की अगर ओपन है तो अमीटर आपकी कोई भी रीडिंग नहीं लेगा और अमीटर रीडिंग कितनी होगी, जीरो। और इस केस में जो ई एम एफ होगा वो सीधा सीधा टर्मिनल पोटेंशियल के इक्वल हो जाएगा, यानी कि V is equal to कितना होगा आपका टू वोल्ट। सेकेंड पार्ट आते हैं, द की इज क्लोज। अगर की क्लोज हो जाएगी तो सर्किट में करंट फ्लो होगी। तो सर्किट में करंट फ्लो होने के लिए आप करंट का फॉर्मूला यूज करेंगे हम यहाँ पे E is equal to small r plus capital R. E की वैल्यू आपको देखिए यहाँ पे दे रखी है टू, स्मॉल आर की वैल्यू आपके पास है यहाँ पे वन ओम और कैपिटल आर की वैल्यू आपके पास फोर। तो यहाँ पे इन दोनों को हम सॉल्व कर लेते हैं। तो I is equal to आपका आ गया two, I is equal to two upon five. अब फाइव को अगर आप टू से डिवाइड करते हैं, फाइव को अगर आप टू से डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पे आंसर। तो मैं इसको करके दिखा देता हूँ। फाइव को टू से डिवाइड करते हैं, पॉइंट लगाया जीरो, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ये आपका आंसर आपका आ जाएगा यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर। तो ये इस तरह से करंट की वैल्यू यहाँ पे आ गई। अब इसी केस में हम यहाँ पे, ये तो हमें अमीटर की रीडिंग बतानी थी, तो अमीटर की रीडिंग हमारे पास आ गई I is equal to zero point four ampere. अब हम वोल्ट मीटर की रीडिंग निकालेंगे, तो वोल्ट मीटर के लिए फॉर्मूला फिर से यूज़ करते हैं V is equal to E minus I R. हमारे पास ई की जो वैल्यू है वो टू है, आई हमने अभी निकाली कितनी आई आपकी जीरो पॉइंट फोर, और इंटरनल रेजिस्टेंस आपको दे रखी थी R is equal to one ohm. तो यहाँ पे हमने अप्लाई करी इसको, टू में से जीरो पॉइंट फोर माइनस करेंगे तो आपका आंसर बचेगा वन पॉइंट सिक्स वोल्ट। तो ये आपकी वोल्ट मीटर की रीडिंग उसमें इस केस में आ गई जब आपकी की क्या है, क्लोज है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होता है। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। अब battery of E M F is three volt supply. देखिए आपको ई एम एफ दे रखा है तो हम इसको हैंड टू हैंड लिखते हुए चलते हैं जो जो चीज़ गिवन है। तो ई एम एफ ई की वैल्यू आपको दे रखी है three volt, supply current through a circuit in which the resistance can be change. A high resistance voltmeter is connected across the battery when the current is 1.5 ampere. तो यहाँ पे करंट की वैल्यू दे रखी है 1.5 ampere. The volt meter reading, volt meter की रीडिंग को हम लिखते हैं वी से, आपको दे रखा है ये 2.7 वोल्ट। फाइंड क्या करना है आपको, इंटरनल रेजिस्टेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस को लिखते हैं स्मॉल आर से। तो हमें एक ऐसा फॉर्मूला लगाना है जिसमें ये सारे चीज़ें अवेलेबल हो। तो आप देखिए स्क्रीन पे ये फॉर्मूला क्या है आपके पास, V is equal to E minus I R. तो हमने इस फॉर्मूले का यहाँ पे अप्लाई करा V is equal to E minus I R का, और यहाँ पे हम वैल्यू लगा लेते हैं। ई की वैल्यू हमने लग, वी की वैल्यू लगाई हमने यहाँ पे 2.7 वोल्ट, ई की वैल्यू लगाई यहाँ पे 3, और आई आपको दे रखा है 1.5, आर आपको निकालना है तो आर हमें फाइंड यहाँ पे करना है।
1.5 आर माइनस को हम इधर ले गए तो ये राइट लेफ्ट साइड में जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, और 2.7 को हम इधर राइट में लाए तो ये माइनस में हो जाएगा। तो इस तरह से हमने इसको एडजस्ट कर लिया। थ्री में से 2.7 माइनस करेंगे तो ये 0.3 बचेगा, और आर की वैल्यू निकाले तो 0.3 और अपॉन 1.5, तो उसको यहाँ पे हम कैलकुलेट कर लेते हैं 0.3 अपॉन 1.5, तो पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो गया, आपका आ गया थ्री अपॉन फिफ्टीन, और इसको कैंसिल करेंगे फर्दर तो वन अपॉन फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब फाइव को हम वन से डिवाइड कर लेते हैं, पॉइंट लगाया तारा जीरो, फाइव टू ज़ा टेन, तो ये आपका आंसर आ जाएगा ऑल ओवर कैलकुलेट करके जीरो पॉइंट टू ओम। तो आपको यहाँ पे क्या पता करना था, इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड करना था। तो इंटरनल रेजिस्टेंस हमारे पास यहाँ पे कितनी आ गई, zero point two ohm. Third question पे आते हैं। A cell EMF is 1.8 volt and internal resistance R is equal to 2 ohm is connected in series with an ammeter of resistance 0.7 ohm और resistor 4.5 shown in figure. Question को देखिए, जो जो हमसे कहा जा रहा है वो लिखते हैं। तो सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पे ईएमएफ दे रखा है। ईएमएफ कितना आपके पास 1.8 वोल्ट, जिसको हम लिखेंगे कैपिटल ई से। नेक्स्ट आपको दे रखा है इंटरनल रेजिस्टेंस, तो इंटरनल रेजिस्टेंस को लिख लिया हमने स्मॉल आर से। इसको कनेक्ट किससे किया गया, सीरीज में, जिसमें अमीटर दे रखा है, अमीटर का रेजिस्टेंस दे रखा है, तो इसको सीरीज से कनेक्ट करने के लिए अमीटर को हमने रेजिस्टेंस को लिख दिया आर वन से, और एक रेसिस्टर और लगाया हमने कितना four point four, four point five ohm का, इसको लिख लेते हैं हम आर टू से। तो ये यहाँ पे हमारे पास दोनों एक्सटर्नल रेजिस्टेंस हो गए। फर्स्टली आपसे पूछा जा रहा है what would be the reading of the ammeter. Ammeter की रीडिंग क्या होगी? अमीटर देखिए किसको मेजर करता है, करंट को। तो इसका मतलब आपसे करंट निकलवाया जा रहा है, करंट की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो देखिए करंट के लिए फॉर्मूला हमारे पास कितना होता है, टोटल करंट निकालनी है तो I is equal to total current निकालने के लिए formula E upon R plus R, यानी कि टोटल ई एम एफ और टोटल रेजिस्टेंस। तो फर्स्टली यहाँ पे हम टोटल रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं। देखिए ये दोनों रेजिस्टेंस आपके किसमें है, सीरीज में कनेक्ट है, और जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो भी सीरीज में ही कनेक्ट होता है। तो सीरीज के लिए फॉर्मूला डायरेक्टली हम देखें तो R one plus R two plus R three. तो इस तरह से हम यहाँ पे टोटल रेजिस्टेंस निकालेंगे तो तीनों को प्लस कर लेते हैं। तो आर वन की वैल्यू लगाई zero point seven, R two four point five और स्मॉल आर की वैल्यू टू ओम। इसको प्लस करते हैं तो आपका आंसर आ जाता है ये सेवन पॉइंट टू ओम। अब यहाँ पे हम करंट निकालते हैं। करंट के लिए टोटल हमने यहाँ पे रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर ही लिया है, तो इसके लिए हम यहाँ पे formula E R upon R I is equal to E upon R plus R को हम सिंपली लिख सकते हैं E upon R, total E M F upon total resistance.
टोटल ई हमारे पास कितना है <clears throat> 1.8 और हमने अभी आर निकाला तो कितना आया 7.2। इसको हम कैलकुलेट करते हैं 1.8 अपॉन कितना आपके पास 7.2, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो गया। अगर इसको 2 से कैंसिल करते तो ये 9 टाइम जाएगा और 2 से कैंसिल करेंगे तो 36 और 9 से 36 कैंसिल होगा तो ये 4, तो ये आपका आंसर आ गया वन अपॉन फोर। और फर्दर हम 4 से 1 को डिवाइड करेंगे तो वन फोर से 1 को डिवाइड करने पे आपका आंसर आ जाएगा, पॉइंट लगाया होता है 0, फोर टू ज़ा एट, टू बचा और पॉइंट लगा हुआ है तो 0 उतारेंगे तो टू फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो ये आपका आंसर आ जाएगा 0.25 एम्पियर। तो यहाँ पे हमने करंट जो हमसे पूछा गया था ए पार्ट में वो फाइंड कर लिया है। सेकंड पार्ट में आपसे पूछा जा रहा है what is the potential difference across the terminal of the cell. तो टर्मिनल ऑफ द सेल के लिए आपको पोटेंशियल निकालना है तो कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, V is equal to E minus I R. तो देखिए ई आपके पास कितना गिवन है यहाँ पे 1.8 ये आपको गिवन है। आई अभी हमने निकाला कितना आया 0.25 ओम और स्मॉल आर की वैल्यू आपके पास कितनी है 2 ओम। तो यहाँ पे 0.25 की 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये 0.5 आ जाएगा और 1.8 को अगर आप 0.5 से माइनस कर लेते हैं तो 8 में 5 के 3, तो ये आपका आंसर आ जाएगा 1.3 वोल्ट। तो यहाँ पे ये दोनों पार्ट कंप्लीट होते हैं, पोटेंशियल भी निकाल लिया और हमने करंट भी निकाल ली। फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं, the music system drawn a current 400 milli ampere. देखिए जैसे जैसे क्वेश्चन में कहता जा रहा है वैसे वैसे हम लिख लेते हैं तो हमें क्वेश्चन करने में बहुत आसानी होती है। तो यहाँ पे आपको दे रखा है करंट कितनी आपको दे रखी है 400 मिली एम्पियर। तो हमने करंट को लिखते हैं आई से और ये 400 मिली एम्पियर। देखिए मिली एम्पियर को आप अगर एम्पियर में कन्वर्ट करेंगे तो आपको क्या करना पड़ता है, 1000 से डिवाइड करना पड़ता है, तो ये एम्पियर में होगा। और 1000 को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं वन अपॉन टेन की पावर थ्री, और टेन की पावर थ्री को अगर ऊपर ले जाए तो इसको लिखेंगे माइनस थ्री। तो हम कह सकते हैं कि अगर 1 मिली एम्पियर को एम्पियर में कन्वर्ट करना है तो हमें किससे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, 10 की पावर माइनस थ्री से। तो यहाँ पे पहले हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, मिली एम्पियर को हमने एम्पियर में कन्वर्ट करा तो कन्वर्ट करने के लिए हमें किससे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, 10 की पावर माइनस थ्री से। <clears throat> तो यहाँ पे हमने करंट को सिंपली लिख लिया। नेक्स्ट आगे दे रखा है when connected to 12 volt battery. तो बैटरी की जो वो, जो टोटल वोल्टेज होता है उसको हम लिखते हैं ई एम एफ से। तो ई एम एफ आपको दे रखा है बैटरी का 12 वोल्ट। फर्स्ट पार्ट में आपसे पूछा जा रहा है what is the resistance of the music system. तो रेजिस्टेंस के लिए आपके पास फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे, देखिए I current है, ई जो है पोटेंशियल का भी काम करता है, वी का भी, और आर। तो आपके पास फॉर्मूला होता है V is equal to I R, जहाँ पे वी की जगह आप क्या यूज कर सकते हैं, V की जगह आप यूज़ करेंगे E, तो E is equal to कितना हो जाएगा आपका I R, और इससे अगर आप I निकालेंगे तो आपका फॉर्मूला बन जाएगा E अपॉन आर। तो इस तरह से मैंने इस फॉर्मूले को यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है। तो I का फॉर्मूला क्या हो गया, total E M F upon total resistance, और इससे अगर आर निकालते हैं तो आपका फर्दर फॉर्मूला बन जाएगा E अपॉन आई। अब यहाँ पे हमने E की जगह लगाया 12 और आर की जगह वैल्यू लगाई, सॉरी E की जगह हमने 12 लगाया और I की जगह हमने लगाया यहाँ पे 400 हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। तो इसकी कैलकुलेशन हम यहाँ पे करते हैं। तो आपको यहाँ पे आपके पास है 12 अपॉन कितना, 400 हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। इस माइनस थ्री पावर को हम ले जाते हैं ऊपर, तो ये ऊपर जाके पावर हो जाती है प्लस थ्री और नीचे आपका रह गया 400। फर्दर इसको हमने टेन की पावर थ्री को ओपन करा तो ये थाउजेंड लिख सकते हैं और अपॉन कितना आपका 400। तो जीरो से दो जीरो जो है वो नीचे कैंसिल हो गए। अब फोर से हमने ट्वेल्व को कैंसिल किया थ्री, तो थ्री की टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ये थर्टी ओम। तो इस तरह से हमने यहाँ पे रेजिस्टेंस को कैलकुलेट कर लिया। तो आपसे ये पहला क्वेश्चन पूछ रहा था कि what is the resistance of the music system. तो एक तो ये हमारा आंसर आ गया रेजिस्टेंस। बी पार्ट पे आते हैं। <clears throat> The music system left playing several hour and finally battery voltage drop, the music system stop. मतलब कि म्यूजिक सिस्टम को काफ़ी समय तक हमने चलता हुआ छोड़ दिया और जब बैटरी उसकी डाउन हो गई तो म्यूजिक सिस्टम बाद में ऑफ हो गया। When the current drop to 320 milli ampere. अब देखिए यहाँ पे हमें करंट दे रखी है 320 मिली एम्पियर, तो 320 मिली एम्पियर को हम फर्दर किसमें कन्वर्ट करेंगे, एम्पियर में। तो इसको हमने किससे मल्टीप्लाई कर लिया, 10 की पावर माइनस थ्री से। मिली एम्पियर को एम्पियर में कन्वर्ट करने के लिए 10 की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करा। आपसे पूछ रहा है वाट बैटरी वोल्टेज, तो वोल्टेज का बैटरी कितना होगा, तो वी आपको फाइंड करना है म्यूजिक सिस्टम का। तो देखिए यहाँ पे हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं V is equal to I R, हमें वोल्टेज निकालना है और बी आई आपको आई आपको दे रखा है थ्री ट्वेंटी इंटू टेन की पावर माइनस थ्री और आर अभी हमने म्यूजिक सिस्टम का रेजिस्टेंस निकाला था वो कितना आ गया थर्टी। तो इसको हम मल्टीप्लाई अगर हम कर लेते हैं तो आपका आंसर आ जाएगा नाइन पॉइंट सिक्स ज़ीरो। तो मैं इसको यहाँ पे करके दिखा भी देता हूँ कैसे आया आंसर। थ्री ट्वेंटी की मल्टीप्लाई आपने किससे करी, थर्टी से, तो ये आपके मल्टीप्लाई में दो ज़ीरो तो ऐसे रह जाएंगे और थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, तो ये आपका आ जाएगा। इसकी अगर मल्टीप्लाई करें तो ये आपका आ जाएगा नाइन सिक्स ज़ीरो ज़ीरो, तो ये मल्टीप्लाई आ गया। और साथ में पावर कितनी चल रही थी आपकी, टेन की पावर माइनस थ्री। जब पावर को खोलेंगे माइनस थ्री तो डेसिमल लास्ट से प्लेस शिफ्ट होके कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे तीन प्लेस आ जाएगा। तो आपका आंसर आ जाएगा यहाँ से नाइन पॉइंट सिक्स ज़ीरो। तो इस तरह से हमने इसकी कैलकुलेशन देखी तो V is equal to कितना आ गया आपका नाइन पॉइंट सिक्स ज़ीरो वोल्ट। तो ये आपका वोल्टेज आ गया म्यूजिक सिस्टम का।
A cell of EMF E <clears throat> and internal resistance R send the current I when it is connected to an external resistance 1.9 ohm. देखिए आपको पहले क्या दे रखा है, करंट दे रखी है, करंट को लिख लेते हैं आई से, तो आई बराबर दे रखा है वन एम्पियर और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस दे रखा है तो उसको लिख लेते हैं 1.9 ओम। ये मैंने आई वन आर वन इसलिए लिखा है क्योंकि आपसे आगे भी कहा जा रहा है कि सेंड द करंट 0.5 एम्पियर, फिर से दोबारा करंट आ गई तो फिर हमने करंट को लिख लिया, लेकिन इस टाइम हमने आई टू से रिप्रेजेंट किया और उसको किससे कनेक्ट किया गया, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस की वैल्यू भी दोबारा दे रखी है तो उसको भी हमने रेजिस्टेंस को आर टू से लिख लिया। अब हमें फाइंड क्या करना है, यहाँ पे ई और आर निकालना है, तो ये हमारे लिए क्वेश्चन मार्क हो गए, ई और आर फाइंड आपको करने को कहा गया है। तो देखिए यहाँ पे हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करने वाले हैं, तो यहाँ पे देखिए आई है आपके पास, कैपिटल ई है, आर और स्मॉल आर है। तो हम फर्स्ट केस के लिए पहले फॉर्मूला लगाते हैं I is equal to E upon R plus R. तो फर्स्ट केस में करंट आई वन है तो हमने आई वन से लिखा, ई और आर जो है वो सब में कॉमन है तो ई और इंटरनल रेजिस्टेंस कॉमन है तो उसको ऐसे रहने दिया। और फर्स्ट केस में कैपिटल आर जो है वो आपका आर वन है तो हमने यहाँ पे आर वन रिप्रेजेंट कर दिया। अब यहाँ पे हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ई इज इक्वल टू आ जाएगा आपका आई वन और आर वन प्लस आर की मल्टीप्लाई हमने आई वन से करी तो ये आपका इस तरह से भी लिख सकते हैं। अब जो वैल्यूज़ दे रखी है वो वैल्यू लगा दी, आई वन की जगह आपको दे रखा है वन एम्पियर, आर वन की जगह दे रखा है वन पॉइंट नाइन और इंटरनल रेजिस्टेंस हमें पता नहीं है, तो इस तरह से हमने इसको करा। वन से इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आपका आ जाएगा वन पॉइंट नाइन प्लस आर और इसको हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं इक्वेशन फर्स्ट। अब हम सिमिलर इसी तरह से सेकंड केस के लिए फॉर्मूला लगाया हमने, I two is equal to E upon R two plus R, इससे भी ई निकाला और क्रॉस मल्टीप्लाई करी इस दोनों की, तो आई टू की मल्टीप्लाई आर टू प्लस आर से, और यहाँ हमने आई टू की वैल्यू लगाई, आई टू की वैल्यू हमारे पास कितनी है जीरो पॉइंट फाइव है, आर टू की वैल्यू कितनी है आपके पास थ्री पॉइंट नाइन। अब हम यहाँ इसको ब्रैकेट को ओपन करेंगे, जीरो पॉइंट फाइव की थ्री पॉइंट नाइन से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा वन पॉइंट नाइन फाइव और जीरो पॉइंट फाइव की हम आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो पॉइंट फाइव आर, और यहाँ पे इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन टू। अब देखिए हमारे पास इक्वेशन वन और इक्वेशन टू है और इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, ई और आर की। तो सॉल्व करने के कई तरीके होते हैं, आप कैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे बेस्ट इजी तरीका वो ये है कि हम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड में देखें तो यहाँ पे दोनों में लेफ्ट साइड में ई है, इसमें भी ई है। अगर लेफ्ट पार्ट इक्वल होते हैं किसी भी इक्वेशन में तो राइट के पार्ट को हम इक्वल रख सकते हैं। तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से हमने दोनों के राइट पार्ट यानी कि सेकंड इक्वेशन का राइट पार्ट हो गया 1.95 प्लस 0.5 आर और फर्स्ट इक्वेशन का राइट पार्ट क्या है 1.9 प्लस आर, इन दोनों को हमने इक्वल रख दिया।
इससे हमने यहाँ पे सेपरेट कर लिया, स्मॉल आर को एक तरफ कर लिया। देखिए ये दोनों टर्म हमने एक तरफ कर ली। 0.5 को जब राइट साइड में ले जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा और इधर 1.9 को इधर ले जाएंगे तो ये भी माइनस में हो जाएगा। हमने 1.95 को 1.9 से माइनस किया तो ये आपका आ जाएगा 0.05 और आर को 0.5 यानी कि यहाँ पे 1 माना जाएगा। 1 में से अगर 0.5 माइनस करेंगे तो आपका बचेगा 0.5 स्मॉल आर, और आर इक्वल टू निकालेंगे तो ये आपका आ जाएगा 0.05। कैसे, 0.05 को आप डिवाइड करेंगे 0.5 से तो पॉइंट से पॉइंट हट गया, यहाँ पे दो प्लेस है तो यहाँ पे भी दो प्लेस लगाने पड़ेंगे, तो आपका ये आ जाएगा फाइव अपॉन फिफ्टी और जिसको काटेंगे तो वन अपॉन टेन, और टेन से जब वन को डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट वन। तो इस तरह से स्मॉल आर की वैल्यू कितनी आ गई आपकी जीरो पॉइंट वन। तो एक तो आपने आंसर निकाल लिया स्मॉल आर। अब आपको क्या फाइंड करना है, ई। तो आर की वैल्यू आप किसी भी इक्वेशन में लगा दीजिए, चाहे फर्स्ट में और चाहे आप सेकंड में भी लगा सकते हैं, जो आपको इजी लगती है। तो सबसे इजी इक्वेशन फिलहाल ये है इनमें से, तो हम यहाँ पे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट का यूज़ करते हैं और यहाँ पे हम 1.9 तो है ही, और स्मॉल आर की जगह हमने यहाँ पे क्या लगा दिया 0.1। तो इन दोनों को जब प्लस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 2 वोल्ट। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए दो आंसर निकालने थे, एक आर की वैल्यू हो गई और एक आपकी ई की वैल्यू। तो ये दोनों आपके आंसर्स हो गए जो कि आपको फाइंड करने थे। <clears throat> सिक्स क्वेश्चन आते हैं। सिक्स क्वेश्चन क्या है, two resistor having resistance 4 ohm and 6 ohm. दो रेजिस्टेंस दे रखी है, तो रेजिस्टेंस को हम किससे लिखते हैं, आर वन से लिख लिया हमने 4 ओम और आर टू हमें दे रखा है 6 ओम। ये कैसे कनेक्टेड है, पैरेलल में। तो पैरेलल में कनेक्टेड है तो हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। इक्विवेलेंट का मतलब होता है टोटल रेजिस्टेंस। तो देखिए पैरेलल में दो रेजिस्टेंस के निकालने के लिए फॉर्मूला आपके पास डायरेक्ट क्या है, R one R two upon R one plus R two. तो इस फॉर्मूले को हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, दो रेजिस्टेंस अगर आपके पैरेलल में कनेक्ट होते हैं। यहाँ हमने वैल्यू लगाई आर वन की जगह कितना 4 ओम, आर टू की जगह 6 ओम और नीचे भी आर वन की जगह 4 और आर टू की जगह 6। तो 4 इंटू सिक्स कितना हो गया 24 और 4 और प्लस 6 कितना हो गया 10। 10 से 24 को डिवाइड करेंगे तो ये आपका आ जाएगा, पहले इसको हमने काट लिया अच्छा, तो 12 और 10 को काट लिया 2, तो ये 12 अपॉन फाइव और यहाँ पे फिर 5 को हम 12 से अगर डिवाइड करते हैं तो ये आपका आंसर आ जाएगा 2.4 ओम। तो यहाँ आपको निकालना था इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस के लिए आपका आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो गया। सेवेंथ क्वेश्चन है, फोर रेसिस्टर, चार रेजिस्टेंस है, ईच रेजिस्टेंस जिसकी हर एक की वैल्यू कितनी है 2 ओम है और वो कैसे कनेक्टेड है पैरेलल में। तो उसके लिए पूछा जा रहा है what is the effective. Effective का मतलब भी होता है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, टोटल रेजिस्टेंस भी कह सकते हैं।
तो चार रेजिस्टेंस दे रखे हैं, तो चार रेजिस्टेंस को हम लिख लेते हैं। आर वन भी आपके पास टू है, आर टू भी टू है, आर थ्री भी टू है और आर फोर, यानी चार रेजिस्टेंस आपको ये दे रखे थे। और ये किसमें कनेक्टेड है आपके पैरेलल में। तो देखिए पैरेलल में फॉर्मूला तीन के लिए ये लिखा हुआ है, अगर चार लिखा हो तो कोई बात नहीं है, इसको हम चारों के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। Formula one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four. तो यहाँ वैल्यूज लगाते हैं सबकी, टू वैल्यू आ गई। अब प्लस में लिखा है तो एलसीएम ले लिया हमने, एलसीएम कितना आ गया आपका टू, तो यहाँ पे ऊपर सब वन वन बन जाएंगे, तो कितना आ जाएगा आपका answer one upon R is equal to four upon two. और हमने इसको पहले कैंसिल कर लिया टू और यहाँ पे वन, तो टू अपॉन वन आ गया। अब इसको रेसिप्रोकल कर ले तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन अपॉन टू, और वन अपॉन टू को जब डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव ओम। तो ये आपका आ गया इफेक्टिव रेजिस्टेंस, चार रेजिस्टेंस का जो कॉम्बिनेशन था पैरेलल में। एट्थ क्वेश्चन है, यू हैव थ्री रेसिस्टर, आपके पास तीन रेजिस्टेंस है, टू ओम, थ्री ओम और फाइव ओम। तो यहाँ पे हमारे पास तीन रेजिस्टेंस लिख लेते हैं, आर वन, आर टू और R three. How will you join them so that total resistance is less than one. इसको हमें कैसे ज्वाइन करना है कि इसका आंसर वन से कम आए, वन से कम आंसर लाना है, इसको कैसे ज्वाइन करना है वो बताना है, और साथ में draw the diagram and find the total resistance भी बतानी है। देखिए हम अगर इसको एक एक करके करते हैं, पहले हमने इसको सपोज सीरीज में कनेक्ट किया, तो सीरीज में फॉर्मूला आपका R one plus R two plus R three होता है। तो सीरीज में अगर कनेक्ट करेंगे तो two plus three plus five, तो ये आपका आंसर आ जाएगा टू थ्री फाइव यानी कि टेन, जो कि वन से क्या है आपका ज़्यादा है और आपको आंसर लाना है लेस देन वन ओम। तो ये आपका सीरीज में कनेक्ट नहीं होगा। अब आप इसको पैरेलल में तीनों को कनेक्ट करा, तो पैरेलल में कनेक्ट करेंगे one upon two, one upon three और वन अपॉन फाइव। पैरेलल में अगर कनेक्ट करेंगे तो इसमें आपका एलसीएम लेके कर लेते हैं, तो एलसीएम यहाँ पे कितना आ जाएगा टू थ्री फाइव का थर्टी आ जाएगा, टू से थर्टी कैंसिल हुआ फिफ्टीन, थ्री से किया टेन और फाइव से किया सिक्स, तो ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और सिक्स, थर्टी वन अपॉन थर्टी, और ये निकला वन अपॉन आर. और जब इसको पलटेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी अपॉन थर्टी वन, और यहाँ पे ऊपर का नंबर कम है, इसका मतलब ये वन से कम आंसर शो करेगा। तो इसका मतलब हम यहाँ पे समझ गए कि हमें तीनों को किस में कनेक्ट करना है, पैरेलल में कनेक्ट करना है। तो पैरेलल में कनेक्ट करने में हमें आंसर कितना मिल रहा है, वन से कम। तो चलिए इसको आप सॉल्व भी कर लेते हैं। तो हमें तीनों रेजिस्टेंस यहाँ पे पैरेलल में कनेक्ट करने हैं। डायग्राम बनाना था तो डायग्राम हमारा इस तरह से पैरेलल में क्या करते हैं, तीनों के एंड्स को एक ही जगह कनेक्ट कर देते हैं और अदर एंड्स को हम अदर जगह पे पॉइंट पे कनेक्ट कर देते हैं। तो अब, अब यहाँ पे R one, R two, R three parallel है, इनको हम पैरेलल में कनेक्ट कर रखा है हमने, तो पैरेलल में फॉर्मूला निकालते हैं one upon R one plus one upon R two one upon R three. तो वैल्यू लगाई हमने one upon two, one upon three, one upon five. Sorry वो डॉग्स थोड़ा भौंक गया है, उसकी आप बार्किंग को इग्नोर करिएगा प्लीज़। यहाँ पे हम एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम हमारा कितना आ गया थर्टी, तो यहाँ पे ये सॉल्व अभी मैंने करा भी था, करके भी दिखाया था, तो ये आपका आ जाएगा थर्टी वन अपॉन थर्टी। तो रेसिप्रोकल करते हैं तो R equal to thirty upon thirty one, और जब इसको डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन सिक्स सेवन, जो कि वन से लेस है। तो आपसे यही पूछा जा रहा था कि अगर आपको इस तरह से कनेक्ट करना है कि आपका आंसर वन से क्या हो कम, तो हम इसको कैसे कनेक्ट करेंगे इन सबको पैरेलल में। इसको हमने थोड़ा बुक के हिसाब से अगर आंसर देना चाहते हैं तो उसको राउंड ऑफ कर लिया। राउंड ऑफ करने के लिए इसके बाद का नंबर फाइव से ग्रेटर होता है तो एक इसको क्या कर देते हैं इंक्रीज, तो ये बुक के अकॉर्डिंग आंसर आ गया आपका zero point nine seven ohm. Three resistors of two ohm are connected together so that total resistance is three ohm. आपके पास तीन रेसिस्टर्स है, R one two, R two two है और आर थ्री भी टू ओम है। इनको हमें ऐसे कनेक्ट करना है कि इसकी रेजिस्टेंस टोटल कितनी हो जाए थ्री। देखिए अगर हम इसको सीरीज में कनेक्ट करते हैं तो सीरीज में कनेक्ट करने में आपको सीधा प्लस करना होता है तो आपका आंसर आएगा सिक्स, लेकिन आपको आंसर आना है कितना थ्री। तो ये सीरीज में कनेक्ट नहीं होंगे। अब आप इनको पैरेलल में कनेक्ट करके देखते हैं, one upon two, one upon two, one upon two. तो आप इसको पैरेलल में हमने कनेक्ट किया तो टू एलसीएम लिया, वन प्लस वन प्लस वन, तो ये आपका आ जाएगा थ्री बाई टू और ये आता है वन अपॉन आर के। तो इसको रेसिप्रो करेंगे तो टू अपॉन थ्री। तो अभी भी देखिए आपका आंसर थ्री नहीं आया। यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि इसको ऐसे कनेक्ट करिए कि टोटल रेजिस्टेंस क्या हो जाए थ्री। तो तीनों को हमने एक बार सीरीज में कनेक्ट करके देखा तो भी नहीं आया, तीनों को पैरेलल में कनेक्ट करके देखा तो भी नहीं आया। अब हम क्या करेंगे, दो को सीरीज में लेते हैं, तो दो को सीरीज में लेते हैं तो टू प्लस टू कितना आंसर आता है फोर। अब इसको और इसको किसमें कनेक्ट करते हैं पैरेलल में, तो फोर वन अपॉन फोर और वन अपॉन टू, तो इसमें एलसीएम लेते हैं फोर वन और प्लस कितना हो जाएगा टू, तो ये आ जाएगा थ्री अपॉन फोर। और जब इसको रेसिप्रोकल करेंगे तो R equal to four upon three. अभी भी आपका आंसर थ्री नहीं आया है। अब हम यहाँ पे दो को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, तो दो को पैरेलल में कनेक्ट किया तो आप निकालते हैं one upon two, one upon two, तो इसका अगर आंसर निकालते हैं तो टू, तो टू अपॉन टू यानी वन अपॉन वन, तो आर इक्वल टू आपका आ गया वन, यानी कि इन दोनों से पैरेलल में आंसर आ रहा है आपका वन। और इसको हम जब इसके साथ कनेक्ट करते हैं सीरीज में, तो सीरीज में डायरेक्ट प्लस करते हैं टू प्लस वन तो थ्री, तो ये आपका आंसर आ गया थ्री। तो देखिए आपने कैसे करके देखा, पहले इन तीनों को कनेक्ट किया सीरीज में नहीं आया आंसर, पैरेलल में कनेक्ट किया नहीं आया आंसर, दो को आपने सीरीज में और एक को पैरेलल में किया तो भी आंसर नहीं आया, फिर हमने दो को पैरेलल और एक को सीरीज में किया तो आपका आंसर आ गया। तो अब आप समझ गए कि आपको जो थ्री ओम लाना था तो वो हमें किस तरह से लाना है, दो को आपको पैरेलल में कनेक्ट करना है और एक को किसमें कनेक्ट करना है, सीरीज में। तो हमने कोई भी दो ले लिए, आर वन आर टू, इनको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया और जो उसका आंसर है वो थर्ड वालों को साथ क्या कर दिया, सीरीज में। तो उसको डायग्राम से भी शो करना था, तो ये डायग्राम आपको समझ में आ गया है, दो पैरेलल में और एक सीरीज में। और कैलकुलेशन भी अभी हमने करी थी, तो दो पैरेलल में देखिए कैसे निकल सकता है फॉर्मूला। दो पैरेलल के फॉर्मूला हम डायरेक्ट ये लगा सकते हैं, R one R two upon R one plus R two. तो यहाँ पे हमने दोनों की वैल्यू लगा दी, दोनों ही टू ओम है, तो फोर अपॉन फोर, इससे आर डैश की वैल्यू कितनी आ गई, वन। तो इसका टोटल जो आंसर है वो आ गया आपका वन, यानी कि इन दोनों का हमने कैलकुलेशन करी तो इसका आंसर कितना आ गया, वन। और ये पहले से ही यहाँ पे आर थ्री कितने का था, टू ओम का। तो ये दोनों अब सीरीज में हो गए और सीरीज में जब आंसर निकालेंगे तो R one R equal to R dash plus R three, तो वन प्लस टू, तो ये आपका आंसर आ गया थ्री। तो आपको इस तरह से करके दिखाना था कि यहाँ पे रेजिस्टेंस कितनी आ जाए आपकी, थ्री ओम। तो उसके लिए हमने दो को पैरेलल में कनेक्ट किया और तीसरे को हमने सीरीज में। Calculate the equivalent resistance between the point A and B in the figure if the each resistance two ohm. Diagram के अकॉर्डिंग हमें निकालना है यहाँ पे टोटल रेजिस्टेंस। तो देखिए टोटल रेजिस्टेंस निकालने के लिए पहले इन दो को चेक करते हैं, ये दोनों आपके किस में कनेक्ट है, पैरेलल में। तो पहले इनका आंसर निकालते हैं। और पैरेलल रेजिस्टेंस कौन कौन से, टू और टू, ये दोनों पैरेलल में है, तो इसका आंसर पैरेलल में निकालने के लिए फॉर्मूला आपके पास दो रेजिस्टेंस का कितना होता है, R one R two upon R one plus R two. यहाँ हम वैल्यू लगाते हैं और उसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ये बहुत ईजी है। आंसर आपका कितना आ जाता है यहाँ से, वन ओम। तो हमने देखिए इन दोनों को कनेक्ट कर लिया पैरेलल में, तो आपका आंसर आ गया वन ओम। अब आपके पास देखिए डायग्राम में बचता है, ये तो पहले से ही बचा हुआ आपके पास, ये भी बचा हुआ, इन दोनों की कैलकुलेशन कितनी आती है, वन। तो मैंने डायग्राम को दोबारा यहाँ पे बना दिया है, आपको डायग्राम दोबारा नहीं बनाना है, आपको समझाने के लिए मैंने बना दिया, और आप बना भी देंगे तो भी बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे अब देखिए ये तीनों किस में हो गए आपके, सीरीज में हो गए। तो सीरीज में फॉर्मूला डायरेक्टली ऐड हो जाता है टू प्लस टू प्लस वन, तो ये आपका आंसर आ गया यहाँ पे फाइव ओम। इस तरह से ए और बी के बीच में टोटल रेजिस्टेंस आ गई। अब combination consist of three resistor in series, तीन रेसिस्टेंस है जो कि सीरीज में कनेक्ट है, four similar set are connected in parallel, और जो तीन सीरीज रेजिस्टेंस है उनको फर्दर हमने पैरेलल में कनेक्ट कर रखा है। If the resistance of each resistor, और हर एक रेसिस्टर की वैल्यू कितनी है, टू ओम है, तो find the resistance of the combination. तो कॉम्बिनेशन का आपको रेजिस्टेंस बताना है। देखिए इसको पहले हम समझते हैं एक डायग्राम बना के। आपको दे रखा है एक कॉम्बिनेशन है कितने का, थ्री रेसिस्टर का है सीरीज में। तो देखिए ये कॉम्बिनेशन बनाया हमने तीन रेजिस्टेंस का सीरीज में, क्योंकि हर एक की रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको, टू ओम। और ऐसे तीन तीन रेजिस्टेंस के जो लेके हमने कॉम्बिनेशन बनाया है उसको फोर सिमिलर सेट बनाने हमें पैरेलल में। तो हमने देखिए इसको आपस में तीन सेटों के को आपस में किसमें कनेक्ट कर रखा है, पैरेलल में। तो इस तरह से ये तीन का हमने पहले सीरीज में बनाया और फिर इन तीनों को हमने क्या करा, इन्हीं सिमिलर सेट को लेकर हमने इनको पैरेलल में कितनी बार कनेक्ट कर दिया, चार, फोर टाइम्स। तो ये आपसे डायग्राम दे नहीं रखा था क्वेश्चन में, आपको खुद बनाना है। अब देखिए हमें टोटल रेजिस्टेंस निकालने को कहा जा रहा है इसमें, तो बहुत सिंपल है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो सीरीज में रेजिस्टेंस है तीन, इनको निकालते हैं, इनका आंसर। तो सीरीज में तीन रेजिस्टेंस का आंसर कितना हो जाएगा आपका, इनकी इफेक्टिव रेजिस्टेंस आर डैश मान लिया हमने, तो फॉर्मूला डायरेक्टली ऐड होता है R one plus R two plus R three. तो ये आपका तीन के लिए आंसर आ जाएगा सिक्स ओम। तो ये हर एक जो रेजिस्टेंस है ये आपका सिक्स ओम में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके कन्वर्ट होने से थोड़ा डायग्राम को भी मॉडिफाई कर लेते हैं। तो जितने भी ये टू टू ओम के लगे हुए थे ये सब किस में कन्वर्ट हो जाएंगे आपके सिक्स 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 ओम के, क्योंकि हर एक नीचे भी टू टू ओम के। तो हमने इन तीनों के आंसर्स को सबको सॉल्व कर लिया, तो ये आपका आ गया सिक्स सिक्स ओम के। अब ये चार रेजिस्टेंस हो गए आपके जो कि पैरेलल में कनेक्ट है। तो पैरेलल में हम फॉर्मूला जानते ही है, one upon R one, one upon R two, one upon R three and one upon R four. यहाँ अप्लाई कर दिया, सब में सिक्स सिक्स लगा दिया, वन अपॉन सिक्स, सिक्स को एलसीएम ले लिया तो one plus one plus one four times हो गया, फोर अपॉन सिक्स, टू से काट लेंगे और ये कितना हो जाएगा आपका थ्री, तो ये टू अपॉन थ्री, इसको हमने रेसिप्रोकल करा तो थ्री अपॉन टू, और थ्री को जब टू से डिवाइड करते हैं तो ये आपका आता है टू फाइव ज़ा टेन, तो ये आपका आ जाता है वन पॉइंट फाइव। तो इस तरह से हमने चार टोटल रेजिस्टेंस फाइंड कर लिए, जिसकी वैल्यू कितनी हो गई one point five ohm. In the circuit diagram show the figure, calculate the value of X if the equivalent resistance between the two point A and B is four. यहाँ पे हमें अननोन रेजिस्टेंस X की वैल्यू फाइंड करनी है और टोटल रेजिस्टेंस आपको दे रखी है क्वेश्चन में कितनी है आपकी फोर ओम। कैसे करेंगे, सबसे पहले हमने देखिए ये दोनों आपके सीरीज में कनेक्ट है, तो सीरीज में कनेक्ट है तो इसका आंसर हमने निकाला आर वन लेट कर लिए तो कितना हो गया फोर प्लस एट यानी कि ट्वेल्व ओम। अब ये दोनों भी आपके सीरीज में कनेक्ट है, एक्स और फाइव ओम, इसको भी हमने ऐड कर लिया तो एक्स प्लस फाइव आ गया। अब देखिए डायग्राम को मॉडिफाई किया तो ये दोनों हमने सीरीज में कनेक्ट किया तो इसका आंसर आया था ट्वेल्व, तो यहाँ पे हमने दोनों को हटा के ट्वेल्व लिख दिया और इन दोनों को भी हमने एक कर दिया तो इसका आंसर कितना आ गया एफ फाइव प्लस एक्स। अब ये दोनों रेजिस्टेंस आपके किस में हो गए पैरेलल में, तो इनका अगर टोटल निकाले तो पैरेलल में फॉर्मूला कितना होता है आपका दो रेजिस्टेंस के लिए R one plus R two upon R one plus R two. देखिए टोटल रेजिस्टेंस आपको दे रखा था इक्विवेलेंट का कितना फोर ओम, तो यहाँ पे हमने आर की जगह कितना लगाया फोर, आर वन की जगह आपके पास कितनी वैल्यू है ट्वेल्व ओम और आर टू की जगह कितनी है फाइव प्लस एक्स।
हमने क्या करा, ट्वेल्व की फाइव से मल्टीप्लाई करी तो सिक्सटी आ गया, ट्वेल्व की एक्स से मल्टीप्लाई करी तो ट्वेल्व एक्स। यहाँ पे हमने ट्वेल्व और फाइव को ऐड किया तो सेवनटीन प्लस एक्स। अब इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम इसकी, फोर की सेवनटीन से मल्टीप्लाई करी तो सिक्सटी एट और फोर की हमने एक्स से करी तो कितना आ गया आपका फोर एक्स। और यहाँ पे ऊपर का पार्ट है sixty plus twelve x. X को हम एक तरफ सेपरेट कर लेते हैं, सिक्सटी को इधर ले गए माइनस का आ गया और एक्स को इधर ले जाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, तो आपका बचेगा ट्वेल्व में से फोर गया एट एक्स और इधर बचेगा आपका एट, तो एक्स एट से एट कट गया तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास वन ओम। तो आपको यहाँ पे फाइंड क्या करना था, अननोन रेजिस्टेंस एक्स की वैल्यू निकालनी थी जो कि कितनी हो गई आपके पास one ohm. Calculate the effective resistance between the point A and B. तो यहाँ पे भी हमें टोटल रेजिस्टेंस निकालनी है, तो कैसे करेंगे देखिए, ये ऊपर के तीन जो पार्ट है वन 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 और नीचे के ये दो दो पार्ट है, ये आपस में कैसे कनेक्ट है सीरीज में। तो सबसे पहले हम इनके आंसर निकालते हैं। सबसे पहले हमने वन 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 जो तीन रेजिस्टेंस है सीरीज में उसको हमने सॉल्व किया तो आपका आंसर आ गया यहाँ पे थ्री ओम। इन तीनों का आंसर आपका यहाँ पे कितना आ गया आपका ये थ्री ओम। अब हम यहाँ पे नीचे वाले के कैलकुलेट करते हैं टू टू टू, जो एक भी सीरीज में है तो इसका आंसर कितना आ जाएगा आपका सिक्स ओम। तो नीचे वाले तीन टू है जो सीरीज में है वो कितना हो गया सिक्स। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे डायग्राम को भी मॉडिफाई कर लेते हैं। इन तीनों वन वन को हमने हटाया, उसकी जगह कितना लिख दिया हमने थ्री ओम, और नीचे वाले तीन टू को हमने हटाया, उसकी जगह कितना लिख दिया सिक्स ओम। तो देखिए ये डायग्राम थोड़ा सा इजी बन के अब आ गया हमारे पास। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इन तीनों को सबसे पहले सॉल्व करेंगे। थ्री ओम, टू ओम और सिक्स ओम, ये तीनों किस में कनेक्ट है आपके पैरेलल में। पैरेलल में हमने फॉर्मूला लगाया one upon R one, one upon R two, one upon R three, इनकी वैल्यू लगाई कितनी है थ्री है, one upon three, one upon two और वन अपॉन सिक्स। सिक्स यहाँ पे हमने एलसीएम ले लिया, आई थिंक एलसीएम आप ले लेते होंगे थ्री से, तो ये एलसीएम लेके आपका फाइनल जो आ जाएगा सिक्स अपॉन सिक्स, कैंसिल करेंगे वन, तो आर की वैल्यू आ गई यहाँ से वन। तो देखिए ये तीनों भी हट गए, इन तीनों का फाइनल आंसर कितना आ गया वन। तो डायग्राम को फिर मॉडिफाई करा हमने, यहाँ पे इधर वाला वन है और ये राइट वाला वन है और इन तीनों की जगह बीच वाला पार्ट भी कितना आ गया वन। तो देखिए बीच वाला जो है वो यहाँ से आया है, इसकी टोटल वैल्यू। अब डायग्राम इजी हो गया, तो इन ये तीनों किस में आ रहा है आपके सीरीज में, इनको हमने प्लस कर लिया तो आपका आंसर आ गया थ्री ओम। अब ये फाइनल पूरा जो है थ्री ओम का जो है आपका आंसर है, जो कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है आपका।
A uniform wire of resistance, आपको रेजिस्टेंस 27 दे रखी है, डिवाइडेड इनटू थ्री इक्वल पीसेस। देखिए 27 रेजिस्टेंस को तीन पार्ट में अगर डिवाइड करते हैं तो हर एक पार्ट की वैल्यू कितनी होती है, nine nine nine, nine three जा ट्वेंटी सेवन। तो ये तीन इक्वल पार्ट में हमने डिवाइड किया और उसको फिर ज्वाइन करा किसमें, पैरेलल में। तो यहाँ पे हमने इन्हीं तीनों रेजिस्टेंस को आपस में किसमें कनेक्ट कर दिया, पैरेलल में। अब हमें निकालना क्या, फाइंड द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालनी है। तो इक्विवेलेंट का मतलब टोटल आर निकालना है। तो आप पैरेलल के लिए फॉर्मूला जानते ही है, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. यहाँ हम इसकी वैल्यू लगाते हैं one upon nine, one upon nine, one upon nine, nine LCM ले लिया, one plus one plus one, तो थ्री अपॉन नाइन, थ्री से कैंसिल किया तो रेसिप्रोकल करेंगे तो यहाँ पर रेसिप्रोकल करने पे कितना आ जाएगा आपका आंसर थ्री ओम। तो ये आपका इक्विवेलेंट आंसर हो गया जो आपसे पूछा जा रहा था। फिफ्टीन क्वेश्चन है, A circuit consists of a resistor 1 ohm in series with a parallel arrangement resistor 6 ohm and 3 ohm। देखिए यहाँ पे हमें डायग्राम अपने पास से ड्रॉ करना है क्योंकि कहा भी जा रहा है और हमें उसके हिसाब से हम कैलकुलेशन भी कर लेंगे। देखिए वन ओम जो है वो सीरीज में है, किसके साथ, सबसे पहले हम यहाँ पे दो पैरेलल रेजिस्टेंस लगाते हैं सिक्स ओम और थ्री ओम के। तो ये हमने सिक्स ओम और थ्री ओम के दो पैरेलल लगाए और उसके साथ हमने क्या कर दिया, एक ओम का हमने क्या कनेक्ट कर दिया सीरीज में। तो इस तरह से जो डायग्राम में शो हो रहा है कि दो ये पैरेलल में है और वन ओम क्या आपका सीरीज में। अब हमें डायग्राम के साथ इसकी टोटल रेजिस्टेंस आनी चाहिए, तो बहुत सिंपल है। सबसे पहले हम इन दोनों को पैरेलल में आंसर निकालते हैं सिक्स ओम थ्री ओम का। तो पैरेलल में फॉर्मूला दो ओम रेसिस्टर के लिए R one R two upon R one plus R two, यहाँ वैल्यू लगाई six into three six plus three, six three eighteen upon nine, तो इसको काट देंगे तो कितना आ जाएगा आपका टू ओम। अब यहाँ पे ये डायग्राम जो है ये वन ओम का तो पहले से था और इसकी जगह चेंज होके कितना आ गया आपका टू ओम। तो ये आपके दोनों कनेक्ट हो गए सीरीज में और इसको निकालेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा one plus two three ohm. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने वन से लेकर, इसमें वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है तो मैंने यहाँ पे वन से लेकर फिफ्टीन तक के क्वेश्चंस को सॉल्व कर दिया है इस एक्सरसाइज को। इसी exercise 8b के न्यूमेरिकल को हम सॉल्व करेंगे अगली वीडियो में, तो आप अगली वीडियो में आगे के NUMERICALS को देख सकते हैं। और प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग ये बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी, आप कितनी हेल्पफुल है आपके लिए, और रियली अगर ये हेल्पफुल है तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, अपने ग्रुप में, अपने फैमिलीज़ के मेंबर्स के बीच में इसको शेयर करिएगा। और अगर आपको ये वीडियो रियली बहुत अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स करके ही बताइएगा कि इसमें और कितना अच्छा हम इम्प्रूव कर सकते हैं। आगे के क्वेश्चंस के लिए आप नेक्स्ट वीडियो देखिएगा। Okay, thank you very much all of students.